Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 9 सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की वीडियो फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ दोस्तों, तो उस लिंक पे भी डायरेक्ट क्लिक करके आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाए गए वहाँ पे वीडियोस को बिल्कुल फ्री में आप देख सकते हैं, तो फॉलो ज़रूर कर लें। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सितंबर 2018 में क्रिकेट के दिलीप ट्रॉफी किस टीम ने जीती है? दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंडिया ब्लू ने। ठीक है, देखिए आपको बता दें कि इंडिया ब्लू ने गत चैंपियन जो थी इंडिया रेड को, ठीक है, इंडिया रेड को पारी और एक सौ सतासी रनों से हराकर दिलीप ट्रॉफी अपने नाम की है। और इसके अलावा आपको दोस्तों बता दें कि फाइनल मैच में स्पिनर दिलीप हुड्डा ने सौरभ कुमार को ने चौथे दिन का ही खेल खत्म कर दिया। और आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश के जो बल्लेबाज हैं निखिल गंगटा को 130 रनों की पारी खेलने के लिए मैन ऑफ द मैच चुना गया है। ठीक है, तो मैन ऑफ द मैच किसको चुना गया है? निखिल गंगटा को। और इसने इंडिया ब्लू ने किसको हराया है? ये हराया इंडिया रेड को। तो ये फैक्ट आप याद रखिए। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे दिलीप ट्रॉफी के बारे में बता देते हैं थोड़ा सा। आपको बता दें दिलीप ट्रॉफी भारत की एक घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता यानी डोमेस्टिक क्रिकेट प्रतियोगिता है और ये प्रथम श्रेणी का क्रिकेट है। इसका आयोजक करता है बीसीसीआई। ठीक है, आयोजक कौन है? बीसीसीआई। और दिलीप ट्रॉफी पहली बार कब खेला गया था, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। तो ये खेला गया था 1961-62 में, ठीक, उन्नीस सौ इकसठ बासठ में खेला गया था ये दिलीप ट्रॉफी और बीसीसीआई इसका जो तो आयोजन करता है। और दिलीप ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है, आप सबको बता दूँ, ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है ट्रॉफी से रिलेटेड। उसके अलावा आपको दोस्तों और बता दें हम कि उसके अलावा कुछ और आपको ट्रॉफी बता देता हूँ क्रिकेट से रिलेटेड। रणजी ट्रॉफी भी एक राष्ट्रीय चैंपियनशिप है दोस्तों जो क्रिकेट से रिलेटेड है। साथ ही साथ ईरानी ट्रॉफी और सी के नायडू ट्रॉफी, ये चार ट्रॉफी आप क्रिकेट से याद रखिएगा, अक्सर पूछ ली जाता है। ठीक है, Ranji trophy, Duleep trophy, C K Naidu trophy, Deodhar trophy, ये तीन चार ट्रॉफी अक्सर क्रिकेट से रिलेटेड पूछी जाती है एग्जाम में। ठीक है, तो ये आप याद रखिए। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा बीसीसीआई के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या है सबसे पहले तो बीसीसीआई का फुल फॉर्म दोस्तों board of control for cricket in India. ठीक है, board of control for cricket in India. BCCI की स्थापना कब हुई थी? 1928 में। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वानखेड़े मुंबई में। ठीक है, वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। बात करें दोस्तों यहाँ पे वर्तमान प्रेसिडेंट की तो वो है सी के खन्ना। ठीक है, सी के खन्ना वर्तमान प्रेसिडेंट हैं। ठीक है, और चलिए तो ये है सितंबर 2018 में क्रिकेट के दिलीप ट्रॉफी किस टीम ने जीता? इसका राइट आंसर है इंडिया ब्लू ने। ठीक है, चलिए इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, वीडियो को लास्ट से जरूर देखिए। मैं आपको बता दूं कि आप रेलवे Group D एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा एक अच्छी PDF फाइल तैयार की गई है, उसमें कंप्लीट स्टडी मटेरियल है। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। मात्र तीस रुपये की बुक है, रिवीजन के लिए बहुत अच्छी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सितंबर 2018 को आईएसएफ विश्व चैंपियनशिप में महिलाओं ने 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा की टीम स्वर्ण जीता है। किस टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडिया ने। ठीक है, आपको बता दें कि भारतीय युवा निशानेबाज हृदय हजारिका ने six two seven point three score के साथ, यानी six twenty seven point three score के साथ आईएसएसएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप में जूनियर 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा का स्वर्ण पदक जीता है, जबकि महिला टीम ने नए वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ 188.7 स्कोर के साथ जो है तो स्वर्ण पदक हासिल किया। बता दें दोस्तों को फाइनल के लिए क्वालिफायर करने के लिए अकेले भारतीय हजारिका ही थे, ठीक है, हृदय हजारिका। तो सितंबर 2018 को आईएसएसएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप में महिलाओं के 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा किस टीम ने स्वर्ण पदक जीता? इसका राइट आंसर है इंडिया ने, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको जो है तो कुछ एशियाई खेलों के बारे में बता देते हैं जिससे आपका रिवीजन हो जाएगा। तो दोस्तों एशियन गेम्स का 2018 जो है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेम्बैंग में हुआ है, ठीक है, 18 अगस्त से 2 सितंबर तक। उद्घाटन समारोह में जो ध्वजवाहक थे वो थे नीरज चोपड़ा, ठीक है, जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा, ठीक है। उसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि इसमें 45 देशों ने जो तो 40 खेलों की चार सौ पैंसठ स्पर्धाएं इसमें खेली गई हैं। और पहली बार जो तो इसमें खेल कौन कौन से आयोजित हुए थे? ई स्पोर्ट्स और कैने पेलो, ठीक है, ई स्पोर्ट्स तथा कैने पोलो आयोजित किए गए थे। और भिन्न भिन्न काका तथा अतुंग, इसका क्या था? शुभंकर था। एशियन गेम दो अठारह का शुभंकर क्या था? भिन्न भिन्न काका तथा अतुंग। भिन्न भिन्न यानी स्वर की एक चिड़िया, अतुंग एक हिरण का नाम और काका एक गेंडा है, ठीक है। तो ये आप याद रखना है। और ध्येय क्या था इस बार? ध्येय था एशिया की ऊर्जा, ठीक है। और ये जो शुभंकर थे ये तीनों देश के पूर्व, मध्य और पश्चिमी क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए तो अठारह सितंबर 2018 में आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में महिलाओं ने 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा किस टीम ने स्वर्ण पदक जीता? इंडिया ने जीता है, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि जो समापन समारोह की ध्वजवाहक थी वो थी रानी रामपाल, ठीक है, हॉकी की प्लेयर रानी रामपाल थी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 7 सितंबर 2018 को किस देश ने आपका शहर पर एक कार्यान्वयन समझौते पर हस्ताक्षर किए? राइट आंसर है ऑप्शन बी फ्रांस ने। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि भारत और फ्रांस ने नई दिल्ली में 7 सितंबर 2018 को अपने शहर को पर एक कार्यान्वयन समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और एमईसी एक अंतर्राष्ट्रीय पहल का हिस्सा है जिसे फ्रेंच और जर्मन सरकारों द्वारा समर्थित किया जाता है और दिसंबर 2015 में एमईसी लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसके अलावा आपको फ्रांस के बारे में थोड़ा बता दें दोस्तों, फ्रांस की राजधानी है पेरिस और पेरिस जो है दोस्तों सीन नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है, सीन नदी के किनारे याद रखिएगा। और जो फ्रांस के वर्तमान में प्रेसिडेंट है वो है इमैनुअल मैक्रोन, ठीक है, इमैनुअल मैक्रो वर्तमान में प्रेसिडेंट है।
और बात करें प्रधानमंत्री की फ्रांस के, तो वर्तमान में जो पीएम है फ्रांस के वो है एडवर्ड फिलिप्पी, ठीक है, एडवर्ड फिलिप्पी। और लैंग्वेज है यहाँ की फ्रांस की फ्रेंच, फ्रेंच यहाँ पे चलती है। तो सात सितंबर दो हज़ार अठारह को किस देश ने आपका शहर पर एक कार्यान्वयन समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ये किए हैं फ्रांस ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते। अगला क्वेश्चन है, असम के पहले खेल राजदूत के रूप में किसे नामित किए जाने का फैसला लिया गया है? तो असम के पहले खेल राजदूत के रूप में हिमा दास को नामित किए जाने का फैसला लिया गया है। आपको बता दें, असम के सीएम सर्बानंद सोनोवाल ने सितंबर 2018 में पुष्टि की है कि भारतीय एथलीट जो हिमा दास को राज्य के पहले खेल राजदूत के रूप में नामित किया जाएगा। और यह घोषणा तब हुई है जब हिमा दास ने हाल ही में फ्रांस में IAAF world U twenty championship athletics में ट्रैक इवेंट में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी और उन्होंने 400 मीटर इवेंट में स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी हिमा दास। थोड़ा सा असम के बारे में जान ले दोस्तों। असम की कैपिटल है दिसपुर और लार्जेस्ट सिटी है असम की गुवाहाटी है। असम के वर्तमान गवर्नर है जगदीश मुखी और सीएम है सर्बानंद सोनोवाल। असम से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं कि काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो काजीरंगा नेशनल पार्क दोस्तों स्थित है असम में। और पूछा जाता है कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो एक सींग वाले गंडे के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान फेमस है? तो ये फेमस है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। उसके अलावा मानस राष्ट्रीय उद्यान भी असम में स्थित है। और बिहू, बिहू जो नृत्य है ये कहाँ का नृत्य है? लोक नृत्य है, असम का है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो असम के पहले खेल राजदूत के रूप में किसे नामित किए जाने का फैसला लिया है? हिमा दास को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बावनवां अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया? तो राइट आंसर है आठ सितंबर को, ठीक है। आपको बता दें प्रतिवर्ष आठ सितंबर को मनाया जाने वाला अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस विश्व साक्षरता दर में सुधार को उजागर करने के लिए सरकारों, नागरिक समाज और हितधारकों के लिए एक अवसर है। साक्षरता का मुद्दा संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्य और सतत विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र 2030 एजेंडा पर एक प्रमुख घटक है। और दोस्तों यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूं कि इस वर्ष का जो विषय है साक्षरता दिवस का, वह साक्षरता और कौशल विकास, ठीक है। इस इस वर्ष का थीम क्या है? साक्षरता और कौशल विकास, ये आप याद रखिएगा। तो हाल ही में बावनवां अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया है? आठ सितंबर को, प्रतिवर्ष से मनाया जाता है, प्रतिवर्ष आठ सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। यहाँ पे दोस्तों बात करें बारह जनवरी की, तो प्रतिवर्ष बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि स्वामी विवेकानंद जी का जन्म दिवस, जन्मदिन का जो तो सेलिब्रेट किया जाता है प्रतिवर्ष बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस। वहीं बात करें पाँच सितंबर को, तो आप सबको पता है कि हाल ही में पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया गया, प्रतिवर्ष शिक्षक दिवस मनाया जाता है। और चौदह सितंबर की बात करें दोस्तों, तो प्रतिवर्ष चौदह सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, हिंदी दिवस के रूप में चौदह सितंबर को। तो दिवस से रिलेटेड भी क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ये फैक्ट याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में सरला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन है शत्रुघ्न पांडे को। आपको बता दें कि ओडिया, ओडिया जो कवि हैं शत्रुघ्न पांडे को उनके कविता संग्रह मिश्रा ध्रुपद के लिए प्रतिष्ठित सरला पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा।
आपको बता दें कि वार्षिक सरला पुरस्कार को सबसे प्रमुख साहित्यिक पुरस्कारों में के पुरस्कारों में से एक के रूप में मान्यता प्राप्त है। और सरला पुरस्कार 1979 में प्रतिष्ठित ओडिया उद्योगपति स्वर्गीय डॉक्टर बंशीधर पांडा और स्वर्गीय इला पांडा द्वारा स्थापित और Indian metals public charitable trust द्वारा जो तो सम्मानित किया गया था। ठीक है, तो हाल ही में सरला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर है शत्रुघ्ना पांडव को। ठीक है, और यहीं पे दोस्तों बात करें कृष्णा सोबती को, तो आप सबको बता दें कि दोस्तों कृष्णा सोबती को जो है तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। ठीक है, अभी आपको बता दें कि ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है तो अभी 2017 का तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला था? कृष्णा सोबती को। और पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला दोस्तों जी शंकर कुरूप को। वहीं बात करें दोस्तों विनोद खन्ना को, विनोद खन्ना की, तो विनोद खन्ना को 2018 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया विनोद खन्ना जी को। ठीक है, बात करें सोनम वांगचुक को, तो अभी हाल ही में दोस्तों रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो मिला है वो मिला है सोनम वांगचुक और भरत वाटवानी को। इन दोनों को मिला है सोनम वांगचुक और भरत वाटवानी को। और रेमन मैग्सेसे जो अवार्ड है 1957 में स्थापित किया गया था फिलीपींस सरकार द्वारा और छः श्रेणियों में दिया जाता है। तो अक्सर अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप फैक्ट याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरी विश्व हिंदू कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? इसका राइट आंसर है शिकागो में, ऑप्शन बी। आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने 7 से 9 सितंबर को संयुक्त राज्य अमेरिका की दो दिवसीय यात्रा पर हैं और उपराष्ट्रपति अठारह सौ तिरानवे में हुए विश्व धर्म संसद में स्वामी विवेकानंद जी के ऐतिहासिक भाषण की 125वीं वर्षगांठ के अवसर पर शिकागो में आयोजित दूसरी विश्व हिंदू कांग्रेस को संबोधित करेंगे। इसके अलावा उपराष्ट्रपति संयुक्त राज्य अमेरिका के चौदह तेलुगु संघों द्वारा आयोजित कार्यक्रम में भी भाग लेंगे। ठीक है, तो दूसरा विश्व हिंदू कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ये किया जाएगा शिकागो में। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने चेक गणराज्य के साथ कितने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी पाँच पर। देखिए जो भारत के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी ने चेक गणराज्य में प्राग कैसल के द्वारा किया गया। और आपको बता दें कि अपने तीन यूरोपीय दौरों, राष्ट्रों के दौरों के अंतिम चरण पर राष्ट्रपति मिशोल जमान से मुलाकात की है। किससे मुलाकात की? मिशोल जमान से। और भारत के वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद तथा चेक एकेडमी ऑफ साइंसेज के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और दोनों देशों ने नागरिक परमाणु ऊर्जा सहकारिता आरंभ करने पर सहमत हुए हैं। ठीक है, नागरिक परमाणु ऊर्जा में सहकारिता आरंभ करने पर सहमत हुए हैं। तो भारत के ने चेक गणराज्य के साथ कितने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी पाँच। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर, कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था हाल ही में बीएसएनएल का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? राइट आंसर था ऑप्शन है एमसी मैरी कॉम। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल, आज का क्वेश्चन क्या है। हाल ही में कौन सा बैंक भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड बैंक बन गया है? ऑप्शन आपके सामने देख रहे थे आपने, कल की वीडियो देखी हो तो आपको आंसर पता होगा, नहीं देखी जस्ट यहाँ पे इन स्क्रीन में प्ले होगी, ये भी जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, और इसके साथ साथ रेलवे के लिए मैं कुछ अच्छी और PDF आपको दिया हूँ, तो आप टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। ठीक है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
साथ ही फेसबुक पेज पे फॉलो कर लें, Instagram पे फॉलो कर लें, वहाँ पे बहुत सारे आपको अपडेट्स मिलते रहते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। कमेंट जरूर करिएगा, वीडियो पसंद है तो लाइक करिएगा, साथ ही चैनल को Subscribe जरूर करिए। चलिए, thanks a lot for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।